हलो एब्रीवान आम जोक्टर गरीमा साची विल्कम यर आल इन माई यूट्यूब चैनल चलिए फ्रिंट्स आज हम सभी ट्यूमर के बारे में समझते हैं इसे नियोप्लास्म भी कहा जाता है और ये अबनॉर्मल ग्रोथ होती है बोडी में नॉर्मली जब भी बोडी में किसी भी तरह की ग्रोथ होती है तो वो कॉडिनेशन में होती है एक symmetrically form होता है कोई भी organ और tissue, एक proper coordinated cells और tissues बनते हैं, लेकिन यदि ये coordination loss हो जाए, abnormal, uncoordinated form में cells और tissues बढ़ने लगें, तो वो एक mass develop करते हैं, और वही होता है tumor, ये abnormal growth है, अब ये दो type के होते हैं, benign और malignant, benign means ये non-cancerous होते हैं, इसमें cancer का खत्रा नहीं होता, और malignant वाला जो है, वो cancerous growth होता है, चलिए friends, उसके पहले यदि आप से भी ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब कर दीचेएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजएगा, ताकि आपको updates मिलते नहीं, और इस वीडियो को last तक जरूर देखिएगा, हम कुछ homeopathic medicines properly describe करेंगे, जो किस tumor को help कर सकती है, क्या और करने के लिए, और हम समझेंगे आज की tumor, tumor के symptom, सारी चीज़ें ये, क्या और कैसे develop होता है, तो चलिए जुड़ी रहिए हमारे साथ, तो tumors के जो symptom है, वो उस area क हिसाब से होती है, जिस area में tumor होता है, पेंक्रियास में होगा, तो उस से related issues होंगे, हो सकता है, बहुत ज्यादा insulin का production होने लगे, और sugar level बहुत डाउन होने लगे, brain में है, तो कोई nerve compress कर सकता है, कुछ और abnormalities produce कर सकता है, breast में है, तो painful हो सकता है, uterus में है, तो bleeding heavy कर सकता है, depend करता है, अलग-अलग tumor में, इसे हम अलग-अलग topic में particular tumor को जब समझेंगे, तो वहाँ पर उसके symptoms चालेंगे, अब हम इसके types की बात करते हैं, तो पहला है benign, यह जो है non-cancerous होता है, अभी जैसा हमने explain किया था, तो इसमें जो growth होती है, वो एक particular area में localized होती है, और circumscribed, means goal tumor बनेगा, अक्सर कर इसमें, और यह cancerous में नहीं turn होता है, इसमें आते हैं जैसे uterine fibroid हो गया, या फिर melanocytic navy हो गया, या osteophytes हो गए, यह सभी tumor benign में आते हैं, next variety है potential malignant, यह कहलाते हैं carcinoma in situ, means यह एक जगा पर स्थिर तो रहेंगे, ना यह invade करते हैं किसी और area में, ना किसी तरह का कोई destruction करते हैं, लेकिन इन में capability होती है, कि यह cancerous में turn हो सकते हैं, और last है malignant neoplasm, तो यह already cancerous होते हैं, एक जगा पर तो रहते ही हैं, invade करके किसी और जगा पर भी चले जाते हैं, इसे metastasis कहते हैं, और दूसरी जगा जाके भी organs को destroy करते हैं, और पूरी body में infection produce कर सकते हैं, पूरी body में cancerous tissues spread कर सकते हैं, और यह fatal means leading to death भी हो सकते हैं, secondary neoplasm में भी एक चीज है, वो क्या होता है, जैसे कोई primary tumor है, उसको treat किया, या किसी तरह की कोई cancerous growth है, उसका operation हो गया, chemotherapy, radiotherapy, सब कुछ हो गया, पेशेंट ठीक होकर आ जाए, लेकिन उसके secondary, उस operation, उस therapy के बाद जो radiations है, उसकी वज़ा से एक new growth का formation होना, वो कहलाता है, secondary neoplasm, अब हम difference समझते हैं, nodule और tumor के बीच का, तो 20 mm के size से जो छोटा होता है, वो nodule होता है, और उससे बड़े size का जो भी overgrowth है, वो tumor कहलाता है, चलिए friends, अब हम इसके कारण समझते हैं कि किस वज़़ से ऐसी overgrowth होती है, genetic mutation की वज़ा से, familial history, means family में किसी के tumor है, तो वो history run कर रही है, hormonal हो सकता है, किसी तह की surgical operation के बाद की history, means post surgery भी किसी किसी को tumor बन जाते हैं, किसी तरह का outflow की tube हो, वहाँ पर obstruction हो जाए, वो outflow proper ना हो पाए, या उस नली का narrowing होना, सकरा होना, तो उसकी वज़़ से backflow जब होगा, तो उस area में overgrowth हो सकती है, और ऐसा अकसर देखा जाता है, या DNA damage होने की वज़ा से, DNA में mutations होने की वज़ा से भी ये tumor होते हैं, तो genetic mutation भी इसका एक बहुत बड़ा cause है, हम इसके कुछ risk factors समझते हैं, जो कि exogenous cause हैं, जैसे कि तंबाकू बहुत स्यादा खाना, या फिर alcohol लेना, cigarettes पीना बहुत स्यादा, obesity भी इसका एक risk factor है, ultra wallet radiations, solar radiations, या फिर ये जो X-rays हैं, उसके लिए बार-बार exposure होना, CT scan, MRI का बार-बार exposure होना, तो ये सभी भी tumor body में form करने के लिए risk factor का का काम करते हैं, चलिए अब हम इसके treatment part को समझते हैं, तो allopathically surgical excision means tumor को निकालना या उसका operation करना ही एक मात्र तरीका है, चलिए friends, अब हम कुछ homeopathic medicines को समझते हैं, जो कि इस tumor को ठीक करने में काफी हद तक helpful हो सकती हैं, और हम आपको ये बताना चाहते हैं कि हर एक tumor के लिए तरीका अलग होगा, हर एक का homeopathic cause अलग होगा, जिसे हम उसके particular topic में समझेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं हम medicines के बारे में, तो पहली medicine है antem crude, ये maximum heart tumors को cover करती, इसमें honey color के tumors होते हैं, बाहर की तरफ growth होती हैं और conical shape के होते हैं especially, ये हर एक तरह के tumor पे work करती है, चाहे वो benign हो या malignant हो, atheroma हो, blood tumor हो, या फिर किसी तरह का ganglion हो, corn हो, या बड़े tumor हो, और इसे cold bathing से मींस ठंडे पानी से नहाने में aggravation होता है, अब हम बात करते हैं इसके mental symptoms की, तो patient बहुत ज्यादा sensitive होता है, उसे चांद की रोशनी बिल्कुल पसंद नहीं आती, उस तरह मूट बहुत sad होता है, depressed होता है, suicidal thoughts बहुत ज्यादा रहते हैं उसे, और उसे किसी का भी touch करना, या कोई उसकी तरफ देखे भी, उसे सहन नहीं होता है, हमेशा गाँ गाँ कर बात करता है, कोई भी sentence है तो उसे गाँ गाँ कर बोलेगा, rhymes और verses में, तो यदि ये symptoms करस्पॉंड करते हैं, तो antem crude helpful हो सकती है, निक्स्ट मेडिसिन है औरम आयोड, ये ovarian cyst को भी cover करती है, uterine fibroids भी, in duration किसी तरह का हो, तो उसे भी cover करती है, और साथ ही साथ, blood vessels में यदि tumor है, तो उसे भी cover करती है, और muscles के जो tumor है, myomas, उस पे भी इसका action बहुत अच्छा है, लेकिन जो mental symptoms है, तो patient बहुत strong होगा, positive होगा, duty bounded होगा, अपने काम बहुत अच्छे से जिम्मेदारी से करता होगा, responsible person होगा, वरकोहलिक होगा, उसे काम करना बहुत पसंद होगा, खुली हवाई से बहुत पसंद आती है, और बहुत ज्यादा sensitive होता है noise के लिए, उसे आवास सहन नहीं होती है, तो यदि ये symptoms कर्सपॉंड करते है तो aurum iod helpful हो सकती है, next medicine है calcaria carb या calcaria का पूरा group, तो इसमें slow growing tumors होते हैं, nerve के tumor, muscles, blood vessels, सभी tumors को cover करती हैं, इसके अलावा uterine fibroid हो, fibroadenoma हो, ovarian cyst हो, सारी चीजें cover करती हैं ये medicine, लेकिन इसके साथ एक problem ये होती है कि जो tumors हैं, वो separating होते हैं, means उसमें pus का formation देखा जाता है, तो यदि ये सारी separations के साथ tumor हो, और mental symptoms में, patient fatty, flabby constitutionally हो, और mentally slow हो, तो ये medicine का work बहुत अच्छा है, इसे horrible things बहुत ज्यादा affect करती हैं, blood नहीं देख सकता कहीं, चाकू से जैसे किसी का हाथ कर जाए, तो वो blood देखके बेहोश हो जाएगा, कोई accident का case हुआ, तो वो देखके बेहोश हो जाएगा, fainting tendencies भी बहुत होती हैं, और बहुत ज्यादा slow होता है mind से, और इसके अलावा, उसे magnetism पसंद होता है, कोई उसे सहलाते रहें प्यार से, तो उसे बहुत अच्छा लगता है, ये सारी चीज़ें यदि कर्रस्पॉंट करती हैं, तो calcaria भी helpful हो सकती है, next medicine है konium meth, इसका सबसे अच्छा result fibroadenoma पे दिखा जाता है, लेकिन ये बाके tumors पे भी work करती है, और इसका cause होता है after injury tumor का बनना, किसी भी तरह की कोई चोट हो, उसके बाद यदि उस जगह पे tumor बन जाए, तो इसका action बहुत अच्छा है, हम बात करें mental symptoms की, तो patient बहुत depressed होते हैं, बहुत ज्यादा sad होते हैं, कोई भी काम में उनका मन नहीं लगता है, किसी चीज़ में interest नहीं होता है, और पुराना जो भी past होगा, बुरा बीता हुआ समय, उससे continuous याद करते रहना, जो भी disagreeable events होते हैं, उसके बारे में सोचनों, और जरा से भी चीज़ होगी, तो वो उन्हें बहुत ज्यादा important लगेगी, जोटा सा काम important लगेगा, और important काम को वो ignore करते हैं, तो यदि ये symptoms का respond करते हैं, तो ponium mac helpful हो सकती है, next medicine है iodine, तो iodine के जो भी tumor होंगे, वो हमेशा fast growing होते हैं, rapid होते हैं, बहुत जल्दी बढ़ते हैं, क्योंकि mentally भी patient बहुत fast, aggressive और violent होता है, तो इसका physical जो growth है, वो भी इसमें जो tumors की growth है, वो भी fast, rapid होती है, और इनमें जो mental symptoms है, वो है कि societal tendencies बहुत होती है, है, बहुत ज़्यदा sad or depressed रहते हैं, हर चीज में जल्दबाजी रहती है, हरी रहती है, कि जल्दी से ये काम कर लो बस, और लोगों का साथ उन्हें पसंद नहीं आता है, aversion to company रहता है, तो यदि ये symptoms correspond करते हैं, तो iodine help को हो सकती है, लास्ट मेडिसेन है कैलकेरिया फ्लोर, तो इसमें blood whistles के muscles के tumors देखे शाते हैं, इसके अलावा ये ganglia, corn, keloid, इन सभी पे भी work करती हैं, लेकिन इसके जो tumor होते हैं, बहुत ज्यादा hard होते हैं, इसका bone tumors पे भी specific action है, और जो भी tumor होंगे बहुत hard और painful होते हैं, हम बात करें, इसके mental symptoms की तो बहुत जादा patient चिंतित रहता है, anguish होता है, restless होता है, एक जगह से दूसरी जगह move करता रहता है, अकसर और fear of poverty होता है, गरीबी का अडर, कि बस मैं गरीब हो चाऊंगा, मैं अपना business नहीं संभाल पाऊंगा, बहुत timid होता है, और उसे किसी न किसी का support चाहिए होता है, यदि ये symptoms का respond करते हैं, तो calcare of floor helpful हो सकती है, चलिए friends, आज का topic यहीं complete होता है, जल्दी मिलते हैं अगले topic के साथ, और हमारी clinic का address पा contact number इसे वीडियो के description link में दिया गया है, और हमारी आप सभी से request है, कोई भी medicine, डॉक्टर से consult किये बिना मत किजेगा, consult करेंगे, history proper देंगे, तो जो mental symptoms है, उससे match करके जब medicine दी जाती है, तो उसका action perfect होता है, ऐसे ही यदि कोई medicine लेंगे, तो proper action नहीं करेगी, और हमारी channel को subscribe कर दीजेगा, bell icon जरूर प्रस किजेगा, stay connected to stay healthy, thank you. झाल